हालो एवरीवान आजी क्लास रे आमें गोटे क्वेस्चिन को डिस्केसन करिवा यह गोटे आपणकर टूमार्कर क्वेस्चिन आसी बाग जाम रहे ठीक ची एटी कमपच्छार ची की इनर आटोमर्फिजिम ओफ डी फॉर इंड्यूस्ट भाई आर नाइटी तरुण एटी ज एटी कोला टूमार्क उचसि अंड्यूस्टि ऑयांतृ जीने क्होटे क्वेस्चिन दोबल न सेमय होटाच्वीमेटे समयॆयो Online क jest रिप्रेजेंट को जे तो हाउ इट लुक्स लाइक देखंदू यह आमर हुजी वह होराइजेंटाल लाइन आड यह हुजी आर जीरो लाइन अल्सो अन्द यह हुजी आमर कोण आर 90 एटा हुजी केते आर 180 आड एटा हुजी केते आर 270 बुझेला ता प्रे एठी रहीला कोण देखंदू हराइजेंटाल लाइन देन वर्टिकाल लाइन देन डाइगोनाल यह गोटे डाइगोनाल लेफ्ट आउ राइट डाइगोनाल एटी देटा होची तो बरतों आमें इन्नर आटोमर फिजम बाहर कोरिया फास्ट कारा ज आटमेंस आमरो जो भी टॉर्म पाई आमको बाहर करीवा रहाँ चेट वोड़ा मैपिंग फास्ट ने लिए मूं फाइग आर 90 फाइग आर 90 फ्रॉम डी फोर रो डी फोर बुझेला दाट इस आमें फास्ट आर जीरो रो बाहर करीवा फाइग आर नाटी आर जीरो जोटे क आर नाटी द Stephanto तकुका एटि weighingrão कि नाटी पाइग अर्फिस सब्सक्राइग आर जीरो आर सब्सक्राइन पांकर बाहर बाऊं को यहां आर गुट्टा लाइन रहिले र 90 रहिला अठी रहिला अठी रहिला के तक आर टू सेवनटी सो यूपियसली ये कते ही जीवा आर जीरो ही ये आठी आपनगरों हब भूझेला सो एब वे देखांदो आर जीरो कते हला र्जीरोरा आर्जीरो आलला सिमिल्लाइल आर नैंटी जटेटी फाइंड आणाओ ट करीवा ताहले ही कते हो आर नैंटी आर नैंटी रोहे ला एटा जोटे की एक स्रा भेलू क पर दाप की ऐला 10 जैस्टा जो आंट एक संथी गोटे लाइन रोईला तो आम्मर्खते जींग aren't आर नाइनटी इसली आ दो स्मिलाली आउजो दि एठी रोहिला आर आणवान इटी आमें आरा नाइटी तो सेम्पर करें बाहर करेंगे चरह से संवीति ओरकेते हावा अर 9 16 90 इंभर्स जुटे के होजी 270 तेवन चत्थी हो इंटी क्यात्य से एंटाली तेप करना हीचा आपणंग है ङचालर लुट हो आपकोक़् चाला दी और नीडारी आपणे से ले डी हावा ओके डॉन चलांदु अबे नेक्स्ट क्वेश्चिन कुल गोटे डिस्कोसन करिवें यह थियोरम वान अब दे मोस्ट इंपोर्टेंट थियोरम एक्जाम्रे यह पडिवारा भूच चांसे सोची ओके तोटल आपनकर पांच रूँ छोटा क्वेश्चिन ही यह पडिवारा चांसे सोची ओके बहुत ही सिलेक्टिव लॉंग कोश्चिन वडाका अच्छी ता प्रेदेखांदू थियोरम नॉबर वान थियोरम नॉबर वान कॉर्ण ओटमोर्फिजिम अप जी अंड इनर ओटमोर्फिजिम अप दाट गूप और मैं आपको आईजी वेल शु दाट ओड़्जी इस लेस्टन इसी ओके आमया आको सो करिवा जोटी कि आमें दिफाइन करिवा ऐ जी तो डिफाइन करिवा में अही भड़ी आमें एफ फ्रम जी तु जी औड प्रोंटेज ओग ओजी ओन औन अन उंटटो अमें हां कोँ कर यहां ऊंट गोई हैं यहा करिए कौन सथी पहीं मुझेठी दीटा नली दीटा नली ऐलिमेंट जोटे कि T1 & T2 जे की ओट जी वितर रोजी ओटमर्फिजम अब सी नि अंति अ न जे की ओटमर्फिजम अपर सी ओटमर्फिजम उतर जी टो सी ओट मेंच वन आपन पटे वेंट प्यां अननली आपन लोगेंट वाल्फिजम कि अमुझे के ओटमर्फिजम यू ऑटमर्फिजम अब सी और्यों यह जिते विल रोखूची ओट जी भीतर है हब ओके क्लियर एथेगी तो बर्तमान आमें एकको शो करीब होमोमोर्फिज्म केमीती हब ती वान ओफ टी टू अलिमेंट नली ए भी दाट देद आसोसेटी प्रोफिटी जाटी पूरा पूरी यूज होँची टी वान को मा बहार रखीची ओके इटी कॉम्पोजिशन मान रखांदू कॉम्पोजिशन आवफ फंक्शन एटाब हैजी अपना जितावले मोर्द्यान आमें टू मैपिंग आमें नहुचे ओके से टाइम रहीं आमें आरा कॉम्पोजिशन है थाए ओके सो यह होची तेंटा सेट तेंटा सेट भीतरे जैदी गोट् थेट युच टू खेड़ सेट रहीं तको कॉम्पोजिशन वली की कोई थाओं आध में रहीं खूंदू आपको मों आयए वडय आभे एठी भांगी की लेकिले टीटू एे लिए एग्डी तू एडेज अट थीवान आफ की टू आफ्टीच्टू ए और आफ्डीटू बी तो T1 ये टोटल बाहरे ओची जेकी T2A और T2B को एठी multiply कला, so एठी आमें केमती लेख पारीवा, T1 T2A T1 of T2A जाको मुए इवड़े आबे लेखेली, ठीक अची similarly T1 of T2B जाको मुए इवड़े आबे एठी लेखेली, ओके तो यह आपनकर homomorphism है इगला, so from equation 1 and 2 belongs to the automorphism of Z, which is equation 3 so let, let करिव एठी कन, that T belongs to AUT G, T belongs to AUT G we have to show that the inverse of T is also belongs to AUT G, i.e. 1 1 and 1 2 so it implies that T inverse from Z to G exists and well defined and 1 1 and 1 2 that means 11 and 2 बुद दो आपक हो तीवाँ, okay? So, that is, तर बुद झावद करना हुजी, एक्जिस्ट कर चीव लिल दीफियन, 11 and on 20 how are so far जय को मैं बरतान शो करीवा थी कछी फर a b belongs to g ati data element मुनली का वितर नजी वितर नली we assume that T inverse a is equal to a1 and a T inverse b is equals to b1 okay so this can be written as akum kemati like pari ना a is equal to ta1 okay T inverse a is equal to a1 that means key a is equal to ta1 similarly b is equals to tb1 so that is a managraji the product moon a jv karo a a b a b is equal to ta1 into tb1 okay अच्छा एभे देखां दू एठीकेत हला ना a b is equals to ta1 b1 तामाने T inverse a b is equal to a1 b1 ठीके छी मा क्लियर कर दूँछी a b is equals to ta1 b1 this means key we can write here T inverse a b is equals to a1 b1 okay now this can be written as T inverse a b is equals to ta kame kemati like pari ba T inverse a and T inverse b okay so from equation 3 and 4 from equation 3 and 4 3 रेकान थिला है या मारत थिला T1 of T2 which belongs to the automorphism of Z and in equation 4 we got that the inverse T inverse a b is equals to T inverse a into T inverse b so from equation 3 and 4 here we get that automorphism of Z is belongs to a Z okay so that means automorphism of Z is a group okay automorphism of Z is a group now we will show that I'm a T con fast to collect data cases rame so collect the first time on composition rate करतेले की automorphism and inner automorphism are group under composition ये थिलाना आमरो तर्णू आमें automorphism of Z ताहटी बाहर कर देले की इट जग्रूप नाउवी विल शोओ की इन और automorphism of Z is a group okay जोड़े की बर्तमन आमें एटी शोव करिवा या now we will show that inner automorphism of Z is a normal subgroup of automorphism of Z आकको बर्तमन आमें शोव करिवा या कान शोव करिवा ना inner automorphism of Z is a normal subgroup of Z so for AB belongs to inner automorphism of Z that means A inverse is belongs to inner automorphism of Z तो हमाने individual समाना कर प्रड़क्ट जदी inner automorphism वितेर रहुजी that means की समाना जो individual element पाना कर इंवर्स that also belongs to inner automorphism of Z so how can we represent this inner automorphism of Z like this i.a or T.a for all a belongs to Z that means ंने आठी अको केमी ती लेख कहारिवा na T.a, T.a, T.b belongs to inner automorphism of C now we will show that their composition that is TA and TB now we will show that their composition TA of TB is belongs to inner automorphism of Z so now for any TX let any TX for all X belongs to Z and Y belongs to Z we can write here that TA of a TB of Y is equals to TA in T a bhaar rakhili bracket b yb inverse so ab yb inverse a inverse ok a b yb inverse a inverse ok a b yb inverse a inverse a b yb inverse ok and a b yb inverse see a morko format raskala a b and a b inverse y so yama raskala kata inner automorphism that is T of a b y ok so this means ki a t a of TB TA of TB is equals to T of a b which belongs to the inner automorphism of Z so now let let TA belongs to inner automorphism of Z that means their inverse is also belongs to the inner automorphism of Z so now the composition of TA and TA inverse that is equals to TA inverse which is the identity so TE is equals to I and this can be written as this can be written as TA inverse is equals to TA inverse okay TA bracket inverse is equals to TA inverse which is also belongs to the inner automorphism of Z so now this can be written as TE of X TE of X which is equals to EXE inverse so this can be written as what X okay so that is TE TE is equals to the identity so now from equation 1 and 2 here we have TA of TB is equals to TAV which belongs to the inner automorphism of Z and here we get that TE is equals to the identity so now this can be said that the inner automorphism of Z is a normal subgroup of automorphism of Z okay the normal subgroup of Z is equal to the condition we have to satisfy this means that inner automorphism of Z is a normal subgroup of automorphism of Z okay so this completes our proof